हाँ आ जाओ भैया। तो इस वीडियो में हम आपको विजिटर के वीज़ा के बारे में जो भी कोई क्वेश्चन इंटरनेट पे उसका आंसर नहीं है भैया, ऐसे 21 क्वेश्चन और आंसर को मैंने कलेक्ट किया है जिसका आंसर आपको इंटरनेट पे नहीं मिलेगा भैया। Visitor visa ऐसी चीज है भैया जिसको अच्छा एक्सपीरियंस हो गया भैया, आपका सगा वाला वो तो आपको बताने से रहा, उसका तो फ्लाइट का टिकट आ गया ना, उसके बाद बोलाएगा कि मेरा visitor visa आ गया भैया। जिसका बुरा एक्सपीरियंस हुआ वो तो भगवान को मन, मन्नत मांगेगा मेरा नहीं हो तो उसका भी नहीं होना चाहिए। तो आप क्या करेंगे, इंटरनेट पे ढूंढेंगे तो वहां पे भी नहीं मिलेगा। तो इस वीडियो में मैं 21 ऐसे ऐसे क्वेश्चन लूंगा कि भैया visitor visa क्यों रिफ्यूज हुआ, आपको सिंगल एंट्री मांगा था तो मल्टीपल एंट्री क्यों मिला भैया, अगर आपका visitor visa के लिए कितना बैलेंस बताना है भैया, आपको ये visitor visa के लिए पीआर के लिए Apply किया तो visitor visa से यहाँ पे आ सकते हैं कि नहीं आ सकते भैया, visitor visa के लिए मेडिकल आपको चाहिए कि नहीं चाहिए, आपका अमेरिका का visitor visa valid है तो क्या Canada में आ सकते हैं भैया, ये सिंगल एंट्री वीजा और मल्टीपल एंट्री क्या वीजा भैया, अलग अलग जात के 21 क्वेश्चन का मैंने जवाब भैया जो Canada की ऑफिशियल गवर्नमेंट की जो वेबसाइट है वहां से लेके मैं आपको शेयर करके बताऊंगा भैया। मैं ना ही कोई इमिग्रेशन एजेंट हूँ, ना ही मेरे को आपसे कोई चाहिए भैया। मेरा एक ही ध्येय है कि आपका कोई एजेंट आपका बम्बू ना मार सके भैया। और ये visitor visa की ये भैया ये जनरल रूल सभी देश के लिए Apply होते हैं भैया। जैसे कि आप सोच रहे भैया मेरा इंडिया नहीं तो पाकिस्तान से Canada का visitor visa refuse हो गया भैया, तो अगर दुबई से Apply करूंगा तो क्या होगा। तो ऐसे बहुत ही अच्छे अच्छे कॉम्प्लिकेटेड जो क्वेश्चन है भैया उनको मैंने जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो अभी मैं आपको स्क्रीन शेयर करूंगा, एक एक करके 21 क्वेश्चन लूंगा भैया। और वीडियो अच्छा लगे तो उसको खाली लाइक कर दो भैया, हमको और कुछ नहीं चाहिए। और किसी के साथ व्हाट्सएप पे शेयर कर दो भैया, अपना दुश्मन है उसको भी शेयर करो भैया, सबका अच्छा हो वही साथ लेके चलना चाहिए। देखो हम रात को आधी रात को भैया ये वीडियो बनाते हैं, क्यों? ये व्यू भी तो ठीक है, लेकिन किसी को हमारे नॉलेज का अक्कल जाए तो किसी की लाइफ बन जाए भैया, इसीलिए बोल रहा हूँ कृपया करके वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर लेते हैं भैया, और मैं क्वेश्चन ये गवर्नमेंट ऑफ Canada की वेबसाइट से लूंगा, यानी कि अपने मन के गप्पे नहीं मारूंगा। ये बहुत जरूरी है भैया मेरे लिए, क्योंकि मेरे को ना गप्पे मारने में कोई रस नहीं है भैया, ना ही आपका समय बिगाड़ूंगा ना ही मेरा समय बिगाड़ूंगा भैया। तो जो पहला क्वेश्चन है भैया कि मेरा visitor visa का एप्लीकेशन रिफ्यूज हो गया तो मैं अभी Apply करूँ कि नहीं, तो उसका जवाब है नो भैया, क्योंकि अगर आपका एप्लीकेशन रिफ्यूज हुआ है भैया और वही एप्लीकेशन को आप वही की वही इंफॉर्मेशन के साथ Apply करने वाले हैं तो भैया, अगर आपने इमिग्रेशन एजेंट के साथ भी Apply किया तो वो डिसीजन चेंज नहीं हुआ होगा भैया। और जो भी ये इमिग्रेशन ऑफिसर ने जो उसका जो रीजन दिया है भैया, तो वो उनका क्या सोचना होता होगा भैया, you will stay beyond your authorise stay, यानी कि आप ऑथोराइज स्टे से ज्यादा रोकेंगे, इसके लिए आपको ये रिफ्यूज किया हुआ होगा भैया। Applying second time will not change the decision. Second time apply कर, कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको आगे बताता हूँ भैया, लेकिन ये Apply नहीं करने से अभी का अभी Apply करने से कोई चेंज, कोई चेंज नहीं होगा भैया।
कभी आप Apply करना चाहिए। अगर आपका कोई सिचुएशन चेंज हो गया भैया then you can apply again with new information. अगर आपका सिचुएशन चेंज हो गया भैया तब जाके आप Apply कर सकते हैं भैया। सिचुएशन बोलते कैसा सिचुएशन चेंज हो गया भैया, कि आपका जैसे क्रिमिनल बैकग्राउंड हुआ था भैया वो सब क्लीन हो गया भैया। अगर आपका कुछ ये इनएडमिसिबल था मेडिकल रीजन से, तो उस किस्से में आप फिर से Apply करेंगे तो चेंज हो गया भैया। आज Apply किया वही का वही, कल Apply किया, परसों Apply किया, तो खाली पैसा फोकट बदले भैया, सिचुएशन वही होगा तो रिजल्ट वही का वही आएगा भैया। तो अभी मैं आपको क्वेश्चन नंबर दो पे ले जाता हूँ भैया। तो क्वेश्चन नंबर वन दो है, do I need a Canadian visa if I have a United States visa. मेरे को Canada का वीजा चाहिए अगर मेरे पास अमेरिका का वीजा है, तो उसके लिए बोलते हैं yes, most traveller needs to visitor visa और ईटीए यानी कि electronic travel authorization to travel और ट्रांजिट थ्रू भैया। ट्रैवल और ट्रांजिट में फर्क क्या है पता है? ट्रैवल बोले तो आप Canada में आए और उसके एयरपोर्ट के बाहर निकल के भैया सब सब गांव में और सब सिटी में घूमने के उसको travel visa, tourist visa, visitor visa बोलते हैं। ट्रांजिट वीजा बोले तो भैया जहाँ पे एयरपोर्ट पे आए, जैसे कि आप अमेरिका जा रहे हो भैया, तो हम इंडिया से फ्लाइट लिया था, Canada में आए भैया, एक दो घंटे रुके, फिर फ्लाइट चेंज करो के बारह बार आप अमेरिका में न्यूयॉर्क चले गए भैया, एयरपोर्ट के बाहर निकले तो उसको बोलते हैं ट्रांजिट वीजा के लिए वीजा। तो अभी मैं आपको अगला क्वेश्चन पे जा, ले जाता हूँ भैया कि what is the difference between single entry visa and multiple entry भैया। तो यहाँ पे लिखा है single entry visa allows you to enter Canada only once, और ये जो मल्टीपल एंट्री है वो आपको बड़ी बहुत बार आ, आने के चांस मिल सकते हैं भैया, आ सकते हो, you can visit many times. What type, which type of visa should you get. So आपको कौन से वीजा की Apply करना चाहिए, सिंगल एंट्री के लिए Apply करें कि मल्टीपल एंट्री के लिए Apply करें, वही सब लोग कंफ्यूजन में होता है। तो यहाँ पे चोखा लिखा भैया, you don't need to choose, यानी कि आपको पसंद नहीं करना है भैया, वो तो इमिग्रेशन वाले ऑटोमेटिक समझ पसंद ये कर लेंगे। Multiple entry visa is what applicant are automatically considered for. Automatically जो एप्लीकेंट उनको दिमाग में ठीक बैठेगा उनको ऑटोमेटिक वो आपको मल्टीपल एंट्री वीजा दे देते हैं भैया। We will review your application and issue you the visa depending on your situation, यानी कि हम आपका एप्लीकेशन देखेंगे और आपका सिचुएशन के हिसाब से आपको वीजा देंगे भैया। जो आपका मल्टीपल एंट्री वीजा होगा भैया, तो यू है ना भैया, you multiple entry visa lets you travel in Canada for six month at one time and many time as many time as you want. यानी कि मल्टीपल एंट्री वीजा से भैया यहाँ पे आप एक साथ एक साथ एक स्टे में छह महीना रह सकते हो और आप जितनी चाहे मर चाहे आए, लेकिन छह महीना से ज्यादा वहां पे रह नहीं सकते। और it can be valid up to ten years और one month before the passport expire. तो उसमें दो टर्म की वैलिडिटी आती है भैया। एक तो भैया आपका ये दस साल का होगा, नहीं तो आपका पासपोर्ट की वैलिडिटी का एक महीना ज्यादा उससे जल्दी एक्सपायर होने से उससे पहले खत्म हो जाएगा भैया। तो अभी लेता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन भैया।
I am in Canada on temporary visa, I plan to take a cruise and do I need a new visa to come back to Canada. यानी कि कोई आदमी आ रहा है भैया Canada और Canada से भैया अमेरिका क्रूज में जा रहा है, फिर से उसको वापस Canada आना है भैया। कई लोग हमारे इंडिया में बूढ़े पेरेंट्स होते हैं, कई लोग यहाँ पे आते हैं, तो उसमें चोखा लिखा है भैया Canada का जो वीजा होता है भैया, if you are planning a cruise, आपका Canada का अगर आप अमेरिका की ओर जा रहे हो भैया तो उससे री एंटर हो रहे हो भैया, तो आपको यू आर, आपके पास मल्टीपल एंट्री वीजा नहीं हुआ भैया, you will not be enter temporary residence visa in order to re enter. तो अगर आपके पास मल्टीपल एंट्री वीजा नहीं होगा, you will not be obtain new temporary residence visa in order to re enter the Canada. यानी कि आप अगर आप Canada से अमेरिका की जा रहे हो भैया और वापस आना है तो मल्टीपल एंट्री वीजा लेके ही आना है भैया। क्वेश्चन में क्या है, how do I get a transit visa भैया। तो ट्रांजिट वीजा जैसे मैंने अगले क्वेश्चन में बताया कि ट्रांजिट वीजा यानी कि आप, आप एयरपोर्ट के बाहर नहीं जा रहे भैया, एयरपोर्ट के अंदर के अंदर ही हो भैया। You can apply for transit visa by filling out the application form. ये फॉर्म उसको भरना पड़ता है भैया। तो selecting by transit visa application form भैया, तो इसके लिए आपको ये टेम्पररी जो ट्रांजिट वीजा है उसके लिए आपको Apply करना भैया, ये application for temporary visa तो उससे आपको ट्रांजिट वीजा मिलेगा भैया। अभी मैं लेता हूँ क्वेश्चन नंबर लिखा है भैया, do I need to apply for both visitor visa and ETA, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथोराइजेशन, यानी कि मेरे को visitor visa भी चाहिए और ईटीए दोनों चाहिए भैया। तो नो, यहाँ पे चोखा लिखा है no, if you plan to travel Canada you need not to apply for visitor visa और ईटीए, यानी कि आपको दोनों चीज को Apply करने की जरूरत नहीं है, बोथ चीज को Apply करने से नहीं जरूरत, उसमें कोई भी एक चीज Apply करेगा तो चलेगा भैया। तो अभी मैं आपको लेता हूँ क्वेश्चन नंबर सेवन भैया, who can I hire to help me with the application for the temporary visa भैया। तो मैंने पहले उसके लिए स्पेशल वीडियो बना भैया कि आपको Canada के वीजा के लिए कैसा एजेंट चाहिए भैया। यहाँ पे मार्केट में पता नहीं, इंडिया में तो पाकिस्तान में हर गली के नाके पे एजेंट रहता है, एजेंट का भी सब एजेंट होगा, सब एजेंट का भी एजेंट होगा। आप दुकान पे लेने गए होंगे ग्रोसरी और वो बोलेंगे मेरा सगा वाला है एक एजेंट, उसके पास ले जाऊंगा। आप बोलेंगे ये बढ़िया तो भैया है, मेरा तो काम हो जाएगा, ये मेरा दुकान वाला किराना वाला मेरे को एजेंट के पास ले जाएगा, लेकिन उसका भी दस हजार होगा अंदर भैया, एजेंट के पास एजेंट, एजेंट का भी सब एजेंट। तो इसमें एजेंट आपका गवर्नमेंट ऑथोराइज होना चाहिए। तो मैं उसका आपको इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ कि ये एजेंट कैसा होना चाहिए भैया। तो जो एजेंट होना चाहिए उसके लिए तो मैंने अलग सा वीडियो बनाया, उसका लिंक मैं उसका इसमें नीचे कमेंट में डाल दूंगा भैया डिस्क्रिप्शन में। तो जो लॉयर नहीं तो पीरा पैरा लीगल होगा, ये गुड अंडरस्टैंडिंग, ये तीनों के तीनों पॉइंट मैंने अपने वीडियो में समझाया, तो वहां पे जाके आप दे सकते हो कि कौन सा एजेंट आपको लेना चाहिए भैया। एजेंट की वजह से आपको वीजा नहीं मिलेगा, वीजा आपको अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से मिलेगा भैया। तो I am currently living in outside of the country, out living in और visiting a country that is not I am citizenship of, यानी कि मैं अभी अपने देश से बाहर हूँ जिस देश का मैं नागरिक हूँ भैया। Can I apply for the visitor visa at the local office, यानी कि मैं अभी इंडिया में नहीं हूँ भैया, मैं अभी दुबई में आया हूँ, तो दुबई से भैया मेरे पास इंडिया का पासपोर्ट है, मैं अभी दुबई घूमने आया हूँ तो दुबई से मैं अप्लाई कर सकता हूँ भैया। तो इसका जवाब क्या बोलता है पता है, Canada इमिग्रेशन की वेबसाइट पे चोखा लिखा है, if you are applying on paper we recommend that you apply the visa from your home country, यानी कि अपने home country से अपना वीजा को Apply कीजिए भैया। However if you are legally admitted into that country you can apply nearest visa application center, यानी कि अगर आपको जरूर बहुत है भैया, जरूर Apply करना ही है तो आप वहां पे जाके Apply कर सकते हैं। वो तो बोलते हैं आपके अपनी home country में से करो, नहीं तो क्या अपने उनको क्या ये अच्छा रहेगा। अभी जो, जो वीजा एप्लीकेशन सेंटर उसको वैक बोलते हैं, वैक, तो ये वैक वाले ना, they will make sure to application is complete and all the document is included, यानी कि वो यही रिकमेंड करते हैं भैया कि आप अपने देश में से Apply करो। अगर आप दुबई नहीं तो शारजा में आ गए तो वहां से Apply करना तो सब डॉक्यूमेंट बराबर डालना भैया। और यहाँ पे एक चीज ध्यान में रख लेना भैया, you must state clearly on your application why you have not applied in a normal country of residence, यानी कि आपने अपना visitor visa भैया इंडिया से Apply करना क्यों नहीं किया, दुबई में आके क्यों Apply किया भैया, थाईलैंड में आके क्यों Apply किया, ये आपको सीधा सीधा पूछना पड़ेगा। अभी मैं चलता हूँ भैया क्वेश्चन नंबर 9 पे भैया, how long can I stay in Canada as a visitor भैया। तो most visitor Canada can stay up to 6 month, यानी Canada में visitor visa वाले 6 महीना ज्यादा रह सकते नहीं है भैया। 6 महीना के बाद अगर आप मल्टीपल एंट्री वीजा था वहां पे बाहर जा सकते हैं, उसके बाद अंदर आ सकते हैं भैया, लेकिन 6 महीने से ज्यादा एक साथ से ज्यादा रह, रह नहीं सकते भैया। If you are allowed to enter in Canada, border security agency may allow you to stay for less और मोर देन 6 मंथ, यानी कि जो बॉर्डर सिक्योरिटी एजेंट होगा वो आपको अलाउ कर सकता है भैया, if you are allowed. तो ये बात है। और मैंने जैसे कि पहले वीडियो के स्टार्ट में भी बताया भैया, मैं कोई एजेंट नहीं हूँ, मैंने जो जो रिसर्च किया है उसके अभी अगले अगले क्वेश्चन जो है ना बहुत इंटरेस्टिंग आने वाले हैं भैया, तो आपका पूरा सब डाउट क्लियर हो जाएगा भैया। Canada visitor visa के लिए कितना बैलेंस बताना है, क्या क्या, अ, मेडिकल एग्जाम लगती है, टीबी वालों के लिए भी क्या होगा, टीबी वाले Canada visitor visa में आ सकते हैं नहीं आ सकते, वो सब आपके क्वेश्चन के जवाब मिल जाएंगे भैया। तो अभी मैं अगला क्वेश्चन लेता हूँ भैया कि हाँ, my application for the permanent residence visa is currently being process at the embassy, can I go to Canada as a tourist visa and wait for my visa there. यानी कि मैंने अभी परमानेंट रेसिडेंस का Apply कर रखा है भैया, तो अभी मैं ये Canada में टूरिस्ट वीजा पे जा सकता हूँ क्या भैया? तो वो क्या लिखते हैं पता है कि you may travel to Canada as a tourist visa, आप जा सकते हो भैया, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाउ एवर, यानी कि हम बहुत ही अच्छी तरह रिकमेंड करते हैं You making definitive arrangement before to stay in Canada until you have receive a permanent paper. यानी कि आप कभी अपना पहले से सब अरेंजमेंट मत कर दीजिए अपना पीआर आने से पहले भैया। पीआर की राह देखिए, आप आ सकते हो, घूम सकते हो, वो सब ठीक है भैया, लेकिन वो स्ट्रांगली एडवाइस क्या करते हैं, एडवाइस अगेंस्ट कि आपको ये सब अरेंजमेंट पहले से करना नहीं है भैया, ठीक है। यानी कि आप आ सकते हो लेकिन पहले से सब घर, गाड़ी, बाड़ी, बंगला भैया टूरिस्ट वीजा पे आके लेने की वो रिकमेंड नहीं करते भैया। तो अभी मैं बताता हूँ भैया, I now need immigration medical exam I M E to visit Canada, do this affect my submitted application? तो ये सोचिए भैया, people who are coming to Canada temporarily, who lived in Canada temper because of high TB rate needed to go for this one. यानी कि जो जो देश में भैया ट्यूबरकुलोसिस का जो ज्यादा तकलीफ है भैया, वहां पे ये लोग मेडिकल एग्जाम मांगते हैं भैया। और ये जो डेटा इस्तेमाल करता है भैया वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से इस्तेमाल करता है भैया। If you lived in, if अगर हमारे इंडिया वालों को चाहिए मेरे ख्याल से, लेकिन इन देशों वाले होते हैं भैया इनको लिए अभी उनको मेडिकल एग्जामिनेशन नहीं चाहिए, यानी कि अर्जेंटीना, कोलंबिया, पोर्टुगल, ये जो जो भी लिस्ट रखे उनको ये मेडिकल के एग्जाम के लिए visit visa के लिए नहीं चाहिए भैया। तो अभी मैं चलता हूँ question number, I got a new passport, I have a valid visa in my old one, can I use the visa for my old passport? यानी कि मेरे पुराने पासपोर्ट में Canada के वीजा लगे हैं भैया, पासपोर्ट अभी मेरा एक्सपायर हो गया तो खत्म हो गया, अभी नया पासपोर्ट आ गया, आ गया भैया, तो मैं पुराने पासपोर्ट अगर उसके एक्सपायर किया तो उसका वीजा लेके मैं Canada आ सकता हूँ भैया। तो क्या लिखा है, yes, to travel Canada using a valid visa is old passport, you need to bring both passport. यानी कि आप अपना पुराना पासपोर्ट में वैलिड वीजा लेके Canada आ सकते हो भैया, लेकिन दोनों पासपोर्ट आपको साथ में रखने हैं भैया। Your, your old passport with valid visa and आपको ये, ये सभी डॉक्यूमेंट, ट्रैवल डॉक्यूमेंट जो जो हो चाहिए भैया वो आपको साथ में रखना है भैया। मैं बोल रहा हूँ भैया, अगर ये आगे के क्वेश्चन ले उससे पहले बताना चाहता हूँ भैया, वीडियो अच्छा लगे कि किसी से शेयर कीजिए भैया, क्योंकि हमारे इंडिया में पता है एजेंट बहुत लल्लू बनाते हैं, क्योंकि visit visa का क्वेश्चन इतने कंफ्यूजिंग होता है, कोई सही जानकारी नहीं देता है भैया, सब आपको बम्बू लगाने के ही देता है। और ये एजेंट क्या करता है, उनके पैसे के चक्कर में वही एडवाइस देगा वो कि आपको उसको दो पैसा उसको कमा सके भैया। तो ये Canada गवर्नमेंट की जो वेबसाइट है उसकी लिंक मैं आपको यहाँ पे नीचे डाल देता हूँ, तो वहां पे जाकर आप, आप देख सकते हो भैया। मैं अपने मन के गपाटे नहीं मार रहा हूँ, उनकी वेबसाइट पे जाके आप खुद अपने पढ़ सकते हैं भैया। तो अभी मैं लेता हूँ क्वेश्चन नंबर, हाँ, what is the difference between visitor visa and visitor record? ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है भैया। कई लोग बोलते हैं हमको visit visa मिला, कई लोग बोलते हैं हमको विजिटर रिकॉर्ड मिला। तो visit visa है ना, वो क्या बोलता है, वो आपके पासपोर्ट में स्टिक करता है, जो पेपर लगता है ना वो है भैया। और ये आपको ये बताता है कि आपको Canada के एंटर करने की उसकी रिक्वायरमेंट मीट किया है भैया। और इसमें क्या आपको उसमें लिखा है कि date by which you must arrive in Canada, यानी कि इस तारीख के पहले पहले आपको Canada आ जाना है भैया। And date is not expiry date for you to stay in Canada, यानी कि उसके उस पर एक्सपायरी डेट वो नहीं लिखा हुआ है भाई, ठीक है भैया। वो है visit visa. और विजिटर जो रिकॉर्ड है ना भैया, Is document that border service officer may issue to extend restrict stay in Canada, यानी कि विजिटर रिकॉर्ड है ना भैया, ये बीएसएफ यानी बॉर्डर सर्विस ऑफिसर जो आपको पेपर देगा कि वो आपको एक्सटेंड करता है, यानी तो रिस्ट्रिक्ट करता है Canada में, वो पेपर उसको विजिटर रिकॉर्ड बोलते हैं भैया। जो अगला क्वेश्चन है भैया, do I need a visa to visit Canada भैया? Most travel needs a visa और electronic travel authorization ETA to fly to और ट्रांजिट वीजा भैया। ये अपने देश के हिसाब से होता है भैया। मेरे ख्याल से इंडिया और पाकिस्तान हम सभी लोगों को भैया जो इंडियन पासपोर्ट वाले होते हैं भैया, मैं नहीं भैया आप लोग, तो आपको वीजा चाहिए भैया। तो अभी अगला वीजा भैया, I have ETA और visa, what can I expect when I arrive in Canada, यानी कि मेरे पास ईटीए इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन और वीजा है, मैं क्या एक्सपेक्ट कर सकता हूँ Canada में भैया। When you arrive at the airport of the entry, a border service officer will make sure to meet all the requirement in Canada. यानी कि वो पक्का करेगा आप सभी रिक्वायरमेंट मीट करते हो भैया। Officer will authorize to stamp by stamping passport and issuing another document. Officer आपको इसको ऑथराइज करेगा पासपोर्ट पे सिक्का मार के और आपको कुछ अलग डॉक्यूमेंट भी दे सकता है। और अगर आपके पासपोर्ट में सिक्का नहीं लगा है पासपोर्ट में, if there is no stamp on a passport, यानी कि आपके पासपोर्ट में भैया ऑफिसर ने सिक्का नहीं मारा है, तो उसका मतलब क्या होता है भैया, अगर उसने सिक्का नहीं मारा, कोई हैंड रिटन डेट नहीं लिखा है, कोई डॉक्यूमेंट नहीं लगाया है, तो your your temporary stay status will expire in six month from the day you arrived in Canada. तो उसका मतलब ऑटोमेटिक वही हो जाता है भैया कि जिस दिन आप आए उससे छह महीने के बाद आपका वीजा एक्सपायर हो जाए, उसका ऑटोमेटिक मतलब यही होता है भैया। मैं अगला वीडियो भैया ये आगे के क्वेश्चन उससे पहले बताना चाहता हूँ, मैं अगला वीडियो कौन सा बना उसका कमेंट में मेरे को लिख के बताइए भैया। आपका कोई भी क्वेश्चन मैं उसका रिसर्च करके बढ़िया सा आपको आंसर भैया गवर्नमेंट की वेबसाइट पे ढूंढ ढांट के बताऊंगा। तो मेरे को वीडियो के नए आंसर भी दो भैया। मैं एक, एक और वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ भैया कि यहाँ पे एयरपोर्ट पर आते हो तो कौन कौन से सवाल पूछते हैं भैया, वो भी मैं आपको बनाने वाला हूँ। अगर आपको ऐसा लगे भैया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दो। तो अभी मैं लेता हूँ question, do I need a visa if I am just travelling to Canada on my way to another country, यानी कि मैं जैसे कि अमेरिका से आया, मेरे को मुंबई से अमेरिका जाना है और मेरा एरोप्लेन भैया मॉन्ट्रियल में दो घंटे के लिए रुकना है, तो मेरे को वीजा चाहिए भैया। तो उसके लिए क्या है पता है, this document you need through transit visa depend, कोई ये जो ट्रांजिट वीजा चाहिए भैया उसके कोई फैक्टर पे काम करता है भैया कि कौन से आपके कौन कौन से क्वेश्चन है, तो उसके लिए एक फॉर्म है भैया, you can answer a few question. तो मैं उसको फॉर्म को पसंद करता हूँ, ठीक है, तो आपको मालूम पड़े भैया। तो पहले बताता है what travel document do you plan to use to travel to Canada, तो उसके लिए बोलो पासपोर्ट बोल दिया, ठीक है। Select the country code that match one of on your passport. मैं खाली सैंपल के लिए भैया यहाँ पे इंडिया डाल देता हूँ, ठीक है। तो आपको मालूम है कि कोई इंडियन सिटीजन होगा तो उसको यहाँ पे रुकना है भैया, तो उसको पासपोर्ट चाहिए कि नहीं चाहिए। मैं आपको एक सैंपल के लिए यहाँ पे लिख रहा हूँ भैया कि इंडियन पासपोर्ट वालों का क्या होगा, ठीक है, ये मेरा नहीं है। तो उसके are you dual Canadian citizen, no, हम लोग इंडियन पासपोर्ट वाले भैया यहाँ पे Canada में ड्यूअल सिटीजन अलाउड नहीं है भैया, तो हम लोग नो लिखेंगे भैया, ठीक है।
Are you lawfully permanent residence और यूएस और do you have official proof of such a green card, यानी कि आपके पास ग्रीन कार्ड या कुछ है भैया, तो नो लिखता हूँ भैया। तो अभी देखिए what do you plan to do in Canada, तो उसमें आपको खाली ट्रांजिट थ्रू, यानी कि मेरे को अंदर नहीं जाना है, बारह बार एयरपोर्ट से निकलना है भैया, अमेरिका की प्लेन पकड़नी है, तो मेरे को वीजा चाहिए, तो उस पर क्लिक मारा भैया। तो क्या लिखा, how do you plan to transit through Canada, आपको Canada के कैसे जाना है भैया, तो बाय एयर लिख देता हूँ। देखा, will you transit through Canada in forty eight hour loss, यानी कि दो दिन के अंदर अंदर आप बारह बार चले जाएंगे, yes. Do you plan to visit Canada while you enter, यानी कि आपको Canada के बाहर निकल के मॉन्ट्रियल टोरंटो में शॉपिंग करने नहीं तो घूमने जाना है, तो नो। हाँ, तो उसका आंसर है you need a transit visa, यानी कि to connect between two international flights less than forty eight hours cost free, और आपको ट्रांजिट वीजा उसके लिए चाहिए भैया। तो अभी मैं क्वेश्चन देता हूँ भैया, how do I get a help if my visa application is refused, there is no formal appeal process, यानी कि आपने वीजा एक बार आपका रिफ्यूज हो गया भैया, तो आपके लिए इसको कोई फॉर्मल का अपील का प्रोसेस नहीं है। आप किसी के साथ हाई कोर्ट में नहीं तो लोअर कोर्ट में नहीं तो सेशन कोर्ट में जाके बता नहीं सकते भैया कि मैंने Canada का वीजा वीजा इश्यू कर लिया, उसका कोई प्रोसेस ही नहीं है भैया। अभी मैं बताता हूँ, तो उसके लिए should you wish to reapply, अगर आपको रीअप्लाई करना है भैया, you should do the only if your situation change, यानी कि आपको ये रीअप्लाई तभी करना है अगर आपका सिचुएशन चेंज हुआ है भैया। तो अगर आपके पास कोई नई इंफॉर्मेशन आई है तभी जाके Apply करेंगे तो आपको फायदा रहेगा भैया। तो if I get a sick and have accident while visiting Canada भैया, will the government of Canada pay my medical expense, यानी कि अगर मैं यहाँ पे आया भैया और बीमार पड़ गया तो मेरा यहाँ पे भैया मेडिकल एक्सपेंस भी गवर्नमेंट ऑफ Canada कवर करेगा। और इसके लिए मैं बहुत जोर मारता हूँ भैया, क्योंकि यहाँ पे मेरी दो बड़ी बड़ी सर्जरी हुई और Canada में भैया हम लोग तो यहाँ के नागरिक है, हमको एक तो धेला भी नहीं पड़ना पड़ता, लेकिन आपके माता जी पिताजी कोई भी आपका फ्रेंड फैमिली कोई भी लोग यहाँ पे आ रहे हैं भैया, तो उनके लिए ये बहुत महंगा पड़ता है। मैं तो बोलता हूँ भैया Canada does not pay hospital medical service to the visitor, यानी कि Canada आपको ये पैसा नहीं देगा भैया। हॉस्पिटल में जाएंगे तो वहां पे पाटिया लगाया हुआ होता, बोर्ड लगाया हुआ था विजिटर के लिए, ये ये चार्ज होता है भैया, बहुत ही महंगा होता है। You should get health insurance to cover medical cost for you come, यानी कि हेल्थ इंश्योरेंस लेके आना भैया, न करे नारायण। और अगर आप बीमार हो गए ना भैया तो आपका लेने के देने पड़ जाएगी, यहाँ पे बहुत ही महंगी है service. Is there a difference between Canada plus, ये बहुत चला है आजकल भैया, ये Canada प्लस क्या है, Canada प्लस क्या है, सब कमेंट में लिख लिख के डालते भैया Canada प्लस क्या है, Canada प्लस वीजा क्या है भैया। तो ये Canada प्लस क्या है पता है, जिनके पास ऑलरेडी लास्ट टेन ईयर्स में Canada में जिन लोगों ने Apply किया हुआ है, नहीं तो जिनके पास मैं आपको गूगल करके बताता हूँ तो आपको मालूम पड़े एग्जैक्टली Canada प्लस क्या है भैया। उसमें क्या है भैया, जिसके पास ऑलरेडी Canada का ऑलरेडी जिसने ट्रैवल किया भैया आखिरी दस साल में, नहीं तो जिनके पास भैया valid US non immigrant visa है भैया, तो उनके लिए क्या किया भैया, एक्सपेडाइट यानी फास्ट उसको वीजा का प्रोसेसिंग हो रही है, उसके लिए तो उन लोगों का एक सगवड़ किया, उसको Canada प्लस वीजा बोलते हैं भैया। थोड़ा नंबर में आगा पाछी हो जाएगी क्योंकि मैंने पास समय कम रहता है भैया, इसलिए मैं वीडियो का एडिटिंग भी भैया नहीं करता हूँ। हम लोग रहते हैं Canada में भैया और कभी किसी से हमारे एडिटर से हेल्प मिलती है, कभी नहीं मिलती है भैया। वन मैन शो है अपना चैनल है भैया, तो कभी कभी भैया थोड़ा नंबर आगा पाछा हो जाए, कुछ गलती हो जाए बोलने बालने में भैया, तो माफ कर देना भैया अपना भाई मान के, क्योंकि हमारा एक ही मतलब है भैया कि आपको थोड़ी थोड़ी हेल्प मिल जाए भैया, ठीक है। तो अभी मैं आपको अगले क्वेश्चन नंबर 18 में चलता हूँ भैया। Can I fill out one visa application form for the whole family if they travelling together, यानी कि पूरा का पूरा फैमिली चल रहा है भैया, माता जी, पिताजी, दादा दादी, बच्चे सब, तो उसके सभी के लिए इकट्ठा वीजा एप्लीकेशन भर दूंगा तो चलेगा भैया? तो उसके जवाब में क्या लिखा है इन लोगों ने कि भैया no, each person must complete assign application form, यानी कि हर एक आदमी को अपना खुद का एप्लीकेशन भरना पड़ेगा और वो each applicant over the age of 18 must complete, यानी कि जो जो अठारह साल की उम्र का होगा मस्ट ऑल्सो कंप्लीट ये वाला फॉर्म भरना है भैया, ठीक है। और you can submit family member application in the same envelope, यानी पूरा का पूरा सभी फैमिली का भैया जो एप्लीकेशन होगा पूरा फॉर्म भैया एक फॉर्म में सब भर भर के भर सकते हो भैया। वन पेमेंट रिसिप्ट भी आप आप सबका इकट्ठा पेमेंट रिसिप्ट भी भैया दे सकते हो। पेरेंट्स एंड गार्डियन है भैया, वो अपने बच्चे को फॉर्म फिल करने में हेल्प कर सकते हैं भैया। And they must sign form for any children under 18, यानी कि उनको बच्चों के लिए उनको खुद को साइन करना पड़ेगा भैया। Why was I issue single entry visa instead of multiple entry visa, यानी कि मैंने मांगा था सिंगल एंट्री और मेरे को मल्टीपल एंट्री क्यों दिया भैया भैया? तो उसका क्या बताया, all applicant are eligible for multiple visa will be issued one, यानी कि जिनका भी भैया क्वालिफिकेशन मल्टीपल एंट्री का होगा भैया उनको ऑटोमेटिक वो मिल जाएगा भैया। Applicant will not be eligible for multiple entry की वीजा, जो अगर वो होगा नहीं होगा भैया, वो अपना जो वीजा ऑफिसर है वो नक्की करता है भैया। Single entry visa in case where all for example, यानी कि जो जो आदमी को एक बार Canada का आने का है भैया उनको फिर से भविष्य में नहीं आना भैया, उनको ये लोग सिंगल एंट्री वीजा दे सकते हैं भैया। जैसे कि एप्लीकेंट जो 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 free exemption where the purpose of the entry is limited, यानी कि खाली एक बार काम के लिए आया भैया तो उनको ये लोग सिंगल एंट्री वीजा दे सकते हैं भैया। तो इसके अलावा भी आपके पास visit visa के बारे में कोई भी क्वेश्चन हो भैया, परमानेंट रेसिडेंस के बारे में कोई भी संकोच भैया मेरे को कमेंट में लिख के बताओ भैया। और मैं आपको भैया एक दूसरा वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ भैया। अगर आपको इस वीडियो के मेरे एक हज़ार लाइक आए ना भैया तो मैं उसका पार्ट नंबर टू बनाऊंगा, पार्ट नंबर टू भैया। और उसमें इससे भी जो कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है भैया, कितना बैंक बैलेंस बताना है, सब के सब छोटे छोटे क्वेश्चन लूंगा भैया। वीडियो अच्छा लगे तो भैया लाइक कर दे दो भैया, वीडियो अच्छा ना लगे भैया तो उसे डिसलाइक कर दो भैया। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया भैया। आपका परदेसी भाई का आपको यहाँ से मेरा सलाम।